दोस्तो टीवी सीरियलों में एक से बढ़कर एक कहानियां देखने को मिलती हैं इन कहानियों को देखकर दर्शक बेहत खुश होते हैं और इन कहानियों को निभाने वाले कलाकारों को भी देखकर दर्शक बेहत खुश होते हैं उन सीरियलों की कहानी तो तब और भी ज्यादा पसंद किया जाता है जब इस शो के हीरो हीरोईंग अपने प्यार को पाने के लिए और उनसे शादी करने के लिए हर हद से गुजर जाते हैं और इसी स्टोरी को दर्शक बेहत पसंद करते यही स्टोरी तो सो में जान डाल देती है लेकिन दोस्तों आज हम आपको टीबी सीरियलों के उन अभी नेत्रियों से मिलवाएंगे जिन्हों ने अपने प्यार को पाने के लिए एक नहीं बलकि अपने सीरियल में कई बार शादी की थी और शो की स्टोरी को और भी ज्यादा दिल्चस्म बनाया था तो आज के हमारी वीडियो में हम आपको टीबी की टॉप फाइफ ऐसी एक्ट्रेस से रूबरू करवाएंगे जिन्होंने अपने सीरियल में एक नहीं बलकि कई बार शारी की थी अगर आप भी उन अभी नेत्रियों से रूबरू होना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडिय सीरियल में शादी की थी तो आपको बताने की वह सीरियल था उत्रण जिसमें इन्होंने तपस्या का किरदार निभाया था इन्होंने सीरियल में पहले वीर सिंग बुंदेला से शादी की थी उनसे शादी करने के बाद इन्होंने रगु विरेंद्र प्रताप राठोर से श अपने इस सीरियल में करन लूत्रा से कई बार शादियां की हैं पर इनकी शादी को सही मुकाम नहीं मिला है। आपको बता दे कि इन्होंने कुल मिलाकर अब तक तीन शादियां की हैं। नमबर तीन श्रिती जहा जी टीवी का पोपलर शुक कुमकुम भागे में प्रग्या का किरदार निभाती नजर आ रही है अभी नेत्री श्रिती जहा। इन्होंने अपने इस किरदार को पखुबी दर्शकों की सामने पेश किया जिसके चलते ये दर्शकों की चहेती बन कि अभी नेता सब्वीर एहल वालिया से जो इस सीरियल में अभी शेख प्रेम महरा का किरदार निभाते नजर आ रहे हैं। नमबर चार शिवानगी जोशी ये रिस्ता क्या कहलाता है सीरियल में नायरा के किरदार से मशूर अभी नेतरी शिवानगी जोशी अपने किरदार से बेशुमार तारीफे हासिल कर रही हैं और दर्सुकों की चहेती बनी हैं वहीं अब बात करें इनके सीरियल में हुई शाद कर चुकी है और आज ये सीरियल में कुवारी सीरत के किरदार में नजर आ रही है नंबर पांध देवुलीनः भटा चार्जी पिश्टार प्लिस का पॉपलर शोषाथ निभाना साथिया में गोपी पहु के किरदार से मश्यूर हुई अभी नेत्री देवुलीनः भटा चार मुहम्मद नाजिम के साथ चार वार साधी की थी तो दोस्तों क्या आप इन अभी नेत्रियों की इतनी बार शाधी करने के बारे में पहले से ही जानते थे आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साधी टीवी जगत से जुड़ी ऐसे इंटरेस्टिंग खबरों को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें